हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, अ, वेस्टर्न आर्ट की काफ़ी क्लासेस आपको अभी लास्ट वीडियोस में मैंने दी थी, कुछ एक दो और हैं जो मैं दूँगी, लेकिन आज मैंने सोचा कि अभी हम लोगों का नेक्स्ट मंथ क्योंकि नेट का एग्जाम आने वाला है तो बीच में आपकी ये क्लासेस भी ज़रूरी है, तो पेंटिंग के जो सेशंस हैं वो फिर से स्टार्ट कर रही हूँ आज, है ना। पाँच पाँच पेंटिंग और बहुत जल्दी स्पीड में दूँगी, चिंता मत करना। तो वही आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। जो लोग नए हैं मैं आपको पहले बता दूं, आप खुद जानते हैं, अ, नेट दिसंबर 2023 के लिए प्रिपरेशन है ये, मतलब स्पेशली उसके लिए है। तो आप लोग मुझसे कंटिन्यूअस पूछे जा रहे हैं कि कैसे यूट्यूब का लाइव क्लास क्या करोगे। तो देखिए अभी थोड़ा फेस्टिव सीजन था इसलिए चीज़ें उतनी उससे नहीं हो पाई, बट मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि आपका दिसंबर में एग्जाम है, उससे पहले आपकी लाइव क्लासेस होंगी और मैराथन, वो चीज़ें आई एम प्लानिंग कुछ समथिंग डिफरेंट, तो वो चीज़ें मैं ज़रूर करूँगी एग्जाम से पहले। लेकिन अभी यही एग्जाम ओरिएंटेड ही बता रही हूँ कि पेंटिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सब जानते हैं, तो वो ज़रूरी है और इसलिए आज हम लोग, अ, पेंटिंग्स मतलब हम डिस्कस करना आप शुरू कर देते हैं, तो कुछ एक महीना है तो आपकी काफ़ी पेंटिंग्स हो जाएंगी, ठीक है। तो जो नए हो मैं आपको बता दूं, playlist पे जाइए, देखिए, अ, एक मिनट, हम्म, ये playlist पे जाइए, हम्म, और उसमें ना आपको वो मिलेगा पेंटिंग्स का, पेंटिंग नाम का आपको बहुत सारे playlist पे ये मिलेंगे और उसमें आपकी ये सारी पेंटिंग्स करवाई हुई है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान देना, ये सब हो चुकी हैं काफ़ी पेंटिंग्स, तो अ, अ, वो देखो प्लीज़, उससे बहुत क्वेश्चंस आए थे इस बार भी पेंटिंग्स रिलेटेड, तो उसको हम डिस्कस करते हैं। देखिए आर्टिस्ट का काम करते हैं तो हम जस्ट इतना बता देते हैं, अगर आर्टिस्ट पढ़ाते हैं तो कि भाई ये इसने बनाया, लेकिन थोड़ा सा कुछ पेंटिंग्स ऐसी होती हैं जो नेट में आ चुकी हैं, तो ये सारी पेंटिंग्स वही रहेंगी, सारे आर्टवर्क्स वही रहेंगे जो नेट में आए हुए हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है नेट की एग्जाम वालों के लिए और स्पेशली उनके लिए जो लास्ट टाइम में प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो महीनों से नहीं कर रहे हो, जो अभी एक आध महीने में जगह हो और चाहते हो, मतलब मेरे पास आ रहे हैं मैसेज इसलिए बोल रही हूँ कि आप हमसे चाहते हो कि हम लास्ट में क्या करें, तो आप लास्ट में ये वाली सारी चीज़ें करो। मैं 2 मिनट आज बस बताना चाह रही हूँ क्योंकि ये अभी लाइव नहीं ले पा रही हूँ और आप ज़रूरी है इसलिए कि एक तो आप लोग पेपर्स वाली playlist देखिए। पेपर्स वाली playlist इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि उसमें आपको समझ आएगा कि कैसे पेपर आते हैं और ये जो भी चीज़ें टॉपिक रिपीट होगा तो आपको थोड़ा सा मेमोराइज आएगा। तो पेपर्स सॉल्व करो, पेपर्स वाली playlist देखो, वो देखो, अलग-अलग टॉपिक्स पे अभी कम जाना थोड़ा। दूसरी चीज़, ये पेंटिंग्स की पूरी playlist देख डालो, इसमें एक-एक पेंटिंग मत छोड़ना, सबका लिखो, डिटेल लिखो, समझो, खुद से भी सर्च करो। मैं ये नहीं कहूँगी कि सिर्फ जो मैं बता रही हूँ वो करो, आप खुद से भी गूगल कीजिए, लेकिन ये पेंटिंग्स एक एक तरह से लिस्टिंग है कि नेट में आई हुई, वो मैंने बताई आपको, ठीक है। तो हम आज का जो है काम श-, अ, मतलब स्टार्ट करते हैं, जो आज का काम देख लेते हैं पहला। तो ये आपका पहला वर्क आता है जो है stone breakers, the stone breakers painting है। ये बनाई किसके द्वारा गई है, तो गुस्टाव कॉर्बेट के द्वारा बनाई गई। गुस्टाव कॉर्बेट के बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि गुस्टाव कॉर्बेट है कौन, तो फ्रेंच पेंटर थे और रियलिस्टिक मैनिफेस्टो माना जाते हैं। रियलिस्टिक मैनिफेस्टो मतलब रियलिज्म या यथार्थवाद कला आंदोलन के प्रणेता प्यूनर माने जाते हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन आया है कि प्यूनर कौन है, तो गुस्टाव कॉर्बेट हैं, ये आपको दिख रहा है, फ्रेंच पेंटर हैं ये। और यथार्थवादी, क्योंकि यथार्थवाद अपने आप में कहता है कि जो यथार्थ है, जो रियल है, हम वो पेंट करेंगे, और इसलिए यहाँ पे भी क्या पेंट हो रहा है, जो रियल है, रियल जो, अ, आम जन है उनको पेंट किया जा रहा है, और वो पत्थर तोड़ते हुए इस तरह का पेंटिंग जो बनाया गया है वो गुस्टाव कॉर्बेट द्वारा बनाया गया है, ठीक है। तो ऑयल ऑन कैनवास है ये, 1849 जब ये रियलिज्म का टाइम रहा है अप्रॉक्स उसमें है, और प्रेजेंट लोकेशन इसका ड्रेसडेन है, ड्रेसडेन में ये है, ठीक है। तेल रंग है, हिंदी वाले भी हों तो मैं इसलिए एक ही उसमें लिखा है क्योंकि बहुत स्पेस हो जाता है, पेंटिंग्स ढंग से नहीं दिखती इसलिए, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए स्टोन ब्रेकर। सेकेंड देखिए, सेकंड पेंटिंग है, इंपॉर्टेंट है, ये क्या है, शाहजहां ऑन डेथ बेड या मृत्यु शैया पर शाहजहां या पासिंग ऑफ शाहजहां या, अम, शाहजहां की मृत्यु। ये जो पेंटिंग है ये किसने बनाई है, तो ये अवनींद्रनाथ टैगोर ने बनाई है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नेट में बहुत बार आया है, ठीक है, किसी भी वे में आएगा बट आएगा, ठीक है। तो ये कौन है, pioneer of Bengal art school, Bengal art schooler के प्रणेता हैं। शुरुआत की थी इनने जब 1905 में, अ, वो बंगाल विभाजन, और उसके बाद उन्होंने पेंटिंग्स बनाई और ये, अ, बंगाल कला स्कूल के प्रणेता माने जाते हैं, मतलब एक आर्ट स्टाइल का प्रणेता माने जाते हैं जो जिस जिसने वॉश पेंटिंग या वॉश टेक्निक को फॉलो किया था, इसलिए प्यूनर या father of wash painting in India भी किसको कहा जाता है, अवनींद्रनाथ टैगोर को कहा जाता है। तो ये ऑयल में बना गया है। एक वेरी इंपॉर्टेंट चीज कि ये क्या है, तो ये मिनिएचर स्टाइल है, ठीक है, ये मिनिएचर स्टाइल है, बहुत अच्छे से ध्यान रखना। ये देखिए, ये आपको ताजमहल दिख रहा होगा और ये ताजमहल के ही इधर जो है मुसम्मन बुर्ज, जिसमें मानते हैं हम लोग कि अ, औरंगजेब, औरंगजेब ने कैद करके रखा था, आपको पता है ना शाहजहां की मृत्यु कैसे हुई थी, कैद करके रखा था उस समय। तो ये वही डेथ का टाइम है और उस वही चीज दिख रही है। इससे एक और चीज दिखाती हूँ, मेरे को याद है, देखो ये पिएट्रा ड्यूरा वर्क है जो मैंने आपको लास्ट में बताया था कि उस तरह से मुसम्मन बुर्ज में ये हुआ हुआ है। तो ये वो कलर्ड स्टोन्स का अगर आप लोगों को वो वर्क देखना होता है कि पिएट्रा ड्यूरा क्या होता है, तो ये इसमें बहुत अच्छे से दिखता है इस पेंटिंग में, ठीक है। तो ये है, लेकिन ये बना कैसा है, तो मिनिएचर स्टाइल में बनाया गया। Miniature style in the sense बारीक काम हुआ है, ठीक है। और इसका माध्यम जहां तक मुझे पता है ये तेल रंग में बना है, ठीक है, वॉश में नहीं, वाटर कलर में है नहीं। एक बार थोड़ा सा कंफर्म नहीं है, बट ये गूगल जितना किया उस पर ऑयल है। विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता में बना है, 1902 में इनने बनाया था, ठीक है।
बहुत अच्छे से याद रख लेना है, इंपॉर्टेंट पेंटिंग है और अच्छी है, ठीक। और ये तभी बनाया गया था देखिए मिनिएचर जब ईवी हेवेल ने ईवी हेवेल ने इनको इंस्पायर किया था अवनींद्रनाथ टैगोर को कि भाई तुम अपना इंडियन स्टाइल को, वही पुनरुत्थान है, रेनेसेंस है, इंडियन स्टाइल को बनाओ, तो उन्होंने मिनिएचर शैली में जो काम करना चालू किया, ये वही चीज है, ठीक है। आते हैं तीसरे नंबर वर्क पे, अरे ये रहा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है भाई, तो आ, medieval Hindu saints, medieval Hindu saints जो हिंदू प्रीस्ट हैं या हिंदू वो हैं, अपन क्या बोलते हैं, पंडित जैसे, उनको बनाया है, मैं है ना, संत, हिंदू हिंदू सेंट, ठीक है, संत। तो विनोद बिहारी मुखर्जी वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि ब्लाइंड थे हम बोलते हैं, उन्होंने बनाया है। इनका ये क्या है, म्यूरल है और फ्रेस्को ब्यूनो तकनीक है। फ्रेस्को ब्यूनो मतलब प्लास्टर को गीला छोड़ना है। और ये म्यूरल कहाँ बना है, म्यूरल है तो कहाँ पे बनेगा, वॉल पे। और बना कहाँ पे है, तो कला भवन शांति निकेतन के म्यूरल्स हैं, जो कि किसने बनाया है, विनोद बिहारी मुखर्जी ने बनाया, क्योंकि वहाँ पढ़े हैं और नंदलाल बोस के अंडर पढ़े हैं, तो वहाँ पे फिर काम भी किया है। तो ये सारी चीजें उनकी है, ठीक है। नाइनटीन फोर्टी सिक्स फोर्टी सेवन में इंडियन आर्टिस्ट हैं, वेस्ट बंगाल से हैं, प्यूनर हैं भारत में मॉडर्न आर्ट, एक तरह से मॉडर्निज्म के कुछ नई स्टाइल आपको सामने स्टाइल्स दिख रही हैं, तो उसके वो प्यूनर हैं, इसलिए उनको हमने ये दिया गया है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, Japanese war god, fourth question ही है, ठीक है। जापानीज वॉर गॉड ये किसने बनाया है, तो एडवार्डो पाउलोजी ने बनाया है। एडवार्डो पाउलोजी आर्टिस्ट ने बनाया है। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, अभी दो तीन साल से बहुत बार आया है, ठीक है। इनका माध्यम जो है ब्रॉन्ज रहा है, कांस्य जिसको हिंदी में बोलते हैं वो रहा है। 1958 में बनाया है, एजे के आर्ट म्यूजियम में है, it's not that much important, ठीक है। पाउलोजी कौन है, तो स्कॉटिश आर्टिस्ट हैं, ठीक है। अपने मूर्ति का, मूर्तिकला और ग्राफिक जिसको आप क्या बोलोगे प्रिंट, उसके काम के लिए ये जाने जाते हैं। इनको पॉप आर्ट का एक प्यूनर भी कहा जाता है, ठीक है। और पॉप पॉप आर्ट से रिलेटेड आर्टिस्ट कौन है या कौन प्रणेता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन पे बताएंगे, हम नेक्स्ट क्लास में इसका आंसर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पॉप आर्ट से संबंधित कलाकार आपको कमेंट सेक्शन पे अभी लिख के बताना है, it is your homework. Homework क्या मतलब, अब तो घर, आप तो घर बैठ के क्लास भी ले रहे हैं, तो ठीक है, तो जरूर लिख के बताइए पॉप आर्ट से रिलेटेड और कलाकार को बताइए। पाओलो सॉरी एडवार्डो पाओलोजी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो Japanese war god, bronze bronze very important, ध्यान रखना, ठीक। पांच वर्क देखते हैं, लास्ट वर्क आज का, ठीक है। फिर मैं देती जाऊंगी, मैं बहुत स्पीड से दूंगी, लेकिन पांच पेंटिंग इज सफिशिएंट. आते हैं हम लोग काय पे आते हैं, मसचियो पे, ठीक है। देखो बाकी तो विषय मैंने शायद, मैं सब्जेक्ट भी डिस्कस करती जाती हूँ, उसमें कोई वो नहीं है। अ, ये है मसचियो ने बनाया है Holy Trinity, very important Holy Trinity. Masaccio के बारे में आप जानते हैं, अर्ली रेनेसेंस ये लिखा ही हुआ है ऊपर, फ्लोरेंटाइन पेंटर हैं, फर्स्ट ग्रेट इटालियन पेंटर हैं। क्वाट्रोसेंटो पीरियड मतलब फिफ्टीन सेंचुरी के पीरियड को क्वाट्रोसेंटो बोला जाता है। तो इटालियन रेनेसेंस या अर्ली रेनेसेंस के बहुत इंपॉर्टेंट पेंटर है मासचियो, ठीक है। तो अब मासचियो है तो मासचियो के बारे में आप ये भी जानेंगे कि बहुत कम एज में जी, मतलब जिए वो, आ, कुछ 28 इयर्स ही जिए वो, 1408 से 29 तक, ऐसा 28 साल ही जिए वो, लेकिन ये उनका लास्ट वर्क था और इसलिए ये इनकम्प्लीट है, ठीक है। ये उन्होंने 28, ये 28 में डेथ हो गई थी, तो 26 27 तक ही इनका काम हुआ है, कुछ चीज़ इनकम्प्लीट भी थी। तो it is just Holy Trinity, इसमें आपको Mother Mary, Saint Paul, Saint Peter ये दिखेंगे, और क्रूसिफिक्शन या बोलेंगे सूली पे आपको जीसस क्राइस्ट दिखेंगे। बस इतनी सी सिंपल सी बात है और कुछ भी बात नहीं है। ये आ, मतलब विषय भी हम साथ में डिस्कस करते हैं इसलिए बोल रही हूँ, ठीक है। अब मुझे पता है एग्जाम पास में आ रही है, काफ़ी घबरा रहे हो और वो घबराए हुए वो सब मुझे आप लोग के मैसेज और उससे पता चलता है, तो घबराने का बिल्कुल नहीं है, टेंशन फ्री होके काम करना है। अब जितना जिन लोगों ने पहले पढ़ लिया हो उनको भी मैं टिप्स देती हूँ कि अब रिवीजन मोड पे आइए, पेपर सॉल्व कीजिए, पेंटिंग्स देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा गूगल कीजिए और मस्त रहिए, अपने आप को लाइट कीजिए कि हमने पढ़ा है। और जो पहले ही मतलब अब अभी उनको 2 महीने में ही पढ़ना है तो उसको उनको तो मैंने द वेरी स्टार्टिंग टिप दे दी थी कि आप पेपर सॉल्व करें। पीवाईक्यूज के अप्रॉक्स 2004 से पेपर हैं अपने चैनल के playlist पे, आप देखें। आप वो नहीं देखना चाहते आप रिकॉर्ड कीजिए, कहीं और से देखिए, बट आपके लिए ये मेरा सजेशन है कि आप ये चीज़ें करिए, ठीक है। अगली पेंटिंग के साथ जल्द मिलेंगे। Thank you so much, bye bye, all the best.